हेलो नमस्कार, मैं Dr.Rajneesh कुमार आप सभी का एक बार फिर से हार्दिक स्वागत करता हूं। आज के वीडियो लेक्चर में हम चर्चा करेंगे हिंदी साहित्य का सरल इतिहास डॉक्टर विश्वनाथ त्रिपाठी की पुस्तक के ऊपर, जिसमें कि हम आज आदिकाल पर बातचीत करेंगे, उसके अंतर्गत सामाजिक स्थिति पर चर्चा करेंगे। चर्चा को मैं आगे बढ़ाऊं इससे पहले मैं उन तमाम लोगों का आभार व्यक्त करता हूं जो लगातार इस चैनल से जुड़े हुए हैं और वीडियो लेक्चर को देखकर लगातार कमेंट्स करते रह रहे हैं, जिससे कि मुझे ये पता चल रहा है कि आप सभी को वीडियो पसंद आ रही है, समझ में भी आ रही है और आपकी तैयारी एक सुनिश्चित दिशा में भी चल रही है और आपके कमेंट्स के माध्यम से, आ, मुझे प्रेरणा भी मिल रही है। तो लगातार काम करने में आनंद आ रहा है और उम्मीद है कि आप सभी को पढ़ाई करने में भी अच्छा लग रहा होगा। देखा जाए तो एक बार मैं बी एच यू हॉस्पिटल में गया था। प्रतियोगी छात्रों के सामने दो तरीके की समस्या होती हैं। एक तो नौकरी की समस्या होती है, दूसरी उनकी समस्या है कि कई बार बाल गिरने लगता है पढ़ते समय। दो तीन चीज़ें ज़्यादा प्रभावित होती हैं, एक तो आँख पे प्रभाव पड़ता है, दूसरा बाल भी झड़ने लगता है, तो इसको लेके काफ़ी तनाव टाइप का हो जाता है। तो मैं हॉस्पिटल में गया था, तो वहाँ पर डॉक्टर ने मुझे तीन महीने की दवा दी और कहा कि इसको देखिए बाल झड़ना रुक जाएगा। तो इसलिए मैं ये उदाहरण दे रहा हूँ कि कहीं भी आप जाएंगे तो आपको दो से तीन महीने का अवसर दिया जाता है कि ये चीज़ करेंगे आप तो सफलता आपको मिल जाएगी, चाहे वो बाल झड़ने का रुकने वाला बात हो या फिर किसी भी एरिया में आपके मन लगने की बात हो। तो इस चैनल से आप तीन महीना न जुड़कर बल्कि एक महीने आराम से देखिए और देखिए कि कौन-कौन से कंटेंट आपके विषय पाठ्यक्रम से संबंधित लगे हुए हैं और जिन जिन परीक्षाओं में आप शामिल होने जा रहे हैं, चाहे वो प्रवक्ता की परीक्षा हो रहा है, चाहे यू जी सी नेट की परीक्षा हो रही हो, चाहे असिस्टेंट प्रोफेसर्स की हो रही है, एक बार वॉच जरूर करिए। इसके बाद विश्वास करते हुए चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए। आप लोगों से ये करबद्ध निवेदन है एक तरीके से, और जो आप सभी का प्यार मिल रहा है उसको मैं शब्दों में नहीं बता सकता हूँ। और ख़ासतौर से मैं जे एन यू और बी एच यू के उन तमाम अपने जूनियर्स और सीनियर्स से भी निवेदन करूंगा, और कई हमारे मित्र भी जुड़े हुए हैं, तो उनसे, अ, निवेदन करूंगा कि इस चैनल के बारे में लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा बताएं ताकि अधिक लोग जुड़ें और अपने जो भी लक्ष्य को प्राप्त करना चाहते हैं, खासतौर से एकेडमिक क्षेत्र में, तो उनको कामयाबी मिले। तो अब चलते हैं, हम बात करते हैं कि जो आदिकाल है उसके अंतर्गत सामाजिक स्थिति पर चर्चा करेंगे। आमतौर पर जब हिंदी साहित्य का इतिहास आप पढ़ेंगे तो जितने भी कालखंड हैं सबके ऊपर उस समय की सामाजिक, राजनीतिक, धार्मिक और सांस्कृतिक परिस्थितियों का प्रभाव पड़ा है।
सामाजिक स्थिति पर इसलिए हम ज़्यादा जोर दे रहे हैं क्योंकि ऐसा माना जाता है कि साहित्य और समाज का आपस में बहुत गहरा संबंध है और समाज के अंतर अंदर ही राजनीति भी है, धर्म भी है और संस्कृति भी है। ठीक है, तो पूरे परिप्रेक्ष्य को ध्यान में रखें तो सामाजिक स्थिति का रोल बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है। तो आदिकाल आमतौर पर उसका जो समय माना जाता है एक हज़ार ईस्वी से लेकर चौदह सौ ईस्वी के आसपास में। तो जिन बच्चों का हिंदी के साथ साथ इतिहास विषय रहा होगा वो ज़्यादा इस चीज़ को अच्छे से समझेंगे, जिनका नहीं था वे अलग से इतिहास की पुस्तकों को भी पढ़ने की कोशिश करें ताकि आप को रिलेट करके देखें विषय वस्तु को कि हिंदी साहित्य में उस समय क्या लिखा जा रहा था और राजनीतिक इतिहास में क्या लिखा जा रहा था। तब जब जोड़कर आप देखेंगे तो और आनंद आपको आएगा। जब आदिकाल की शुरुआत होती है, आदिकाल विविध प्रवृत्तियों और परस्पर विरोधी प्रवृत्तियों का काल रहा है, इसीलिए इसके नामकरण को लेकर काफ़ी विवाद रहा आलोचकों के बीच प्रवृत्तियों को ध्यान में रखते हुए। तो उस समय हर्षवर्धन का जो शासन था धीरे धीरे खत्म हो रहा था और ऐसा माना जा रहा था कि हर्षवर्धन जो कि उत्तर भारत के अंतिम हिंदू शासक के रूप में जाने जाते हैं और एक जो उन्होंने शासन को स्थापित किया था वो केंद्रीय सत्ता थी। इसके बाद धीरे धीरे भारत, उस समय जो मैं भारत बोल रहा हूँ उस समय छोटे छोटे राज्य थे, राजा थे, उनका वही क्षेत्र था, उसी को वे अपना देश मानते थे और राज्य करते थे और एक दूसरे पर आक्रमण करते थे। इसीलिए वीर गाथात्मक कविताएँ लिखने पड़ा जो उस समय के कवि थे उनको। तो आप ध्यान में रखिए कि किस तरीके की पृष्ठभूमि थी, ठीक है। इसके बाद जो मूल विषय था कि भूमि भूमि पर कब्जा करना और दूसरा था नारियों का हरण करना, ये दो ही उस समय मेन मुद्दे चल रहे थे। जो इसमें विजय हासिल करता था एक तरीके से वो प्रतापी माना जाता था। इसके बाद धार्मिक दृष्टिकोण से देखें तो काफ़ी प्रभाव रहा समाज के ऊपर। समाज को राजा से उतना लेना देना नहीं था, राजा जो भी काम कर रहा था वो खुद के विस्तार के लिए कर रहा था, जनता से बहुत ज़्यादा मतलब नहीं था। लेकिन जनता के ऊपर धीरे धीरे धर्म का प्रभाव पड़ रहा था। उस समय सिद्ध, नाथ, जैन ये सब जो धार्मिक संप्रदाय थे इनका धीरे धीरे प्रचार प्रसार हो रहा था। कई जगह पर वैष्णव साहित्य भी लिखे जा रहे थे जिनकी मात्रा बहुत कम थी। तो इसको ध्यान में रखते हुए तमाम साहित्य लिखे गए। इसके बाद अगर भाषा के दृष्टिकोण से देखें तो आदिकाल भाषा के दृष्टिकोण से भी विकसित हो रहा था, जहाँ पर संस्कृत, पाली, प्राकृत से अपभ्रंश विकसित हुई। उसके बाद अपभ्रंश से निकलकर हिंदी अपने स्वरूप को निर्धारित कर रही थी, एक परिनिष्ठित रूप देने की कोशिश कर रही थी। बाद में उसमें साहित्य भी लिखे गए। तो एक ये बदलाव हो रहा था उस समाज में। अब अपभ्रंश के जगह पर धीरे धीरे हिंदी का प्रचलन शुरू हो गया था, ठीक है। अगर हम आवागमन के साधन पर बातचीत करें तो बहुत उस तरीके का नहीं साधन था जैसे कि आज हम त्वरित तरीके से सूचनाओं का आदान प्रदान कर लेते हैं, या फिर एक जगह से दूसरी जगह जाना होता है तो बहुत आसान से चले जाते हैं, ज़्यादा दिक्कत नहीं होती है, रिजर्वेशन कराते हैं और चले जाते हैं। लेकिन उस ज़माने में क्या था कि जो कवि जिस एरिया में था उसी की भाषा को समझता था, उसी भाषा में लिखने की कोशिश करता था। इसीलिए आप देखेंगे कि आदिकाल में तमाम बोलियों को देखने का मौका मिलता है। एक तरीके से संधि काल के रूप में इसको हम जान सकते हैं। तो एक चीज़ ये थी। और धीरे-धीरे इस्लाम का भी प्रवेश होने लगा था, यानी कि मोहम्मद बिन कासिम जो था वो 712 ईस्वी के आसपास में भारत में प्रवेश किया था। कहा जाता है कि प्रथम जो आक्रमणकारी था या फिर अरब से आने वाला व्यक्ति था मोहम्मद बिन कासिम था। तो धीरे-धीरे इस्लाम का भी प्रभाव दिखाई पड़ता है। यानी कि एक तरफ सिद्धनाथ जैन ये सब अपनी रचनाएं कर रहे थे, दूसरी तरफ इस्लाम के साथ-साथ जो वहाँ के आक्रमणकारी थे उनके साथ भी आने वाले कुछ लोग थे, तो उन्होंने भी साहित्य लिखना शुरू किया, जिसमें कि अब्दुल रहमान का नाम लिया जाता है। और ये कहा जाता है कि भारतीय भाषा में देखा जाए तो इस्लामी प्रभाव से या फिर इस्लामी संप्रदाय से जुड़ा हुआ कोई पहला अगर कवि है तो वो अब्दुल रहमान है। हालांकि जो संदेश रासक है उस पर इस्लाम का तनिक भी प्रभाव नहीं दिखाई पड़ता, ये भी ध्यान में रखने वाली बात है। तो सामाजिक स्थिति में मुख्य तौर पर आपको बस ये ध्यान में रखना है कि जो उस समय का क्षेत्र था छोटे-छोटे खंडों में बटा हुआ था, राजा थे और उनकी मुख्य चिंता थी साम्राज्य विस्तार करना और स्त्री पे अधिकार जमाना, और उससे अपने को वो प्रतापी मानते थे उस ज़माने में। खासतौर से आप पृथ्वीराज रासों में देखेंगे संयुक्ता स्वयंवर इत्यादि का जो जिक्र आता है उसी से संबंधित है। फिर धर्म को ध्यान में रखते हुए सिद्ध, नाथ और जैन साहित्य लिखे जा रहे थे। उनके अलग-अलग प्रवृत्तियाँ भी हैं जिस पर कि हम आगे लगातार चर्चा करते रहेंगे। और तीसरी यहाँ पर आप देख रहे हैं कि भाषा के दृष्टिकोण से हिंदी का स्वरूप धीरे-धीरे निर्मित हो रहा था और इस्लाम का भी प्रवेश हो गया था और कुछ-कुछ मुस्लिम कवि अपनी रचनाएं कर रहे थे। तो इस तरीके से एक सामाजिक स्थिति आपके सामने आ, मैंने प्रस्तुत किया। उम्मीद है कि एक स्वरूप आपके दिमाग में बन गया होगा। बाकी जब धीरे-धीरे हम आगे पढ़ते जाएंगे तो आपके दिमाग में और मेरी बातें क्लियर होती जाएंगी। तो चलते हैं सीधे हम बात करते हैं लेक्चर पे।
आज हम आदिकाल पर बातचीत करेंगे। यहाँ पर आदिकाल की जो समय सीमा है एक हज़ार ईस्वी से चौदह सौ ईस्वी तक के बीच मानी गई है। इसके अंतर्गत हम बातचीत करेंगे सामाजिक स्थिति के बारे में। आदिकाल विविध और परस्पर विरोधी प्रवृत्तियों का काल है, यानी कि आदिकाल हिंदी साहित्य का शुरुआती काल है और इसमें अनेक प्रवृत्तियाँ और जो भी प्रवृत्तियाँ हैं वो आपस में परस्पर विरोधी प्रवृत्तियाँ हैं। ठीक है, एक तरफ आप देखेंगे तो वीरगाथा काल इसको कहा जाता है, तो दूसरे तरफ चारण काल भी कहा जाता है। एक तरफ आप देखेंगे सिद्ध सामंत काल भी इसका नाम है। तो जो भी प्रवृत्तियाँ हैं ये सब परस्पर विरोधी हैं और अनेक प्रवृत्तियों का पुंज भी कहा जाता है आदिकाल को। आगे बात करते हैं, हर्षवर्धन के बाद किसी ने केंद्रीय सत्ता स्थापित नहीं की। ऐसा माना जाता है कि उत्तर भारत में आखिरी केंद्रीय सत्ता स्थापित करने वाला जो राजा था वो हर्षवर्धन थे। युद्ध या बाहरी हमलों का कोई प्रभाव जनता पर नहीं पड़ता था। भूमि और नारी का हरण राजाओं पर लिखे गए काव्यों के सामान्य विषय हैं। आप देखेंगे कि आदिकाल में भूमि यानी कि उस समय जैसे वर्तमान समय में भारत की संघीय स्थिति है वैसे हर्षवर्धन के समय में नहीं थी, यानी कि या उनके बाद भी नहीं थी। छोटे-छोटे राज्यों में, छोटे-छोटे क्षेत्रों में बटा हुआ था पूरा भारत और वहाँ के राजा उसी को अपना देश मानते थे। और दूसरा जो है कि नारी हरण, ठीक है, जैसे संयुक्ता स्वयंवर नाम से आप पृथ्वीराज रासो में एक खंड जानते होंगे, उसी की तरफ संकेत किया गया है कि खासतौर से आदिकाल में भूमि और नारी का हरण दो महत्वपूर्ण विषय था और कवियों ने इसको अपने काव्य का विषय भी बनाया। सामंतवादी व्यवस्था में भूमि संपत्ति का स्रोत होती है। रक्त या वंश की शुद्धता और उच्चता में नारी की भूमिका निर्णायक होती है। अर्थव्यवस्था की बात छोड़ दें तो कहा जा सकता है कि सामान्य जनता के दैनंदिन जीवन पर राज्य की अपेक्षा धार्मिक मतों का अधिक प्रभाव था। इस काल में संस्कृत, प्राकृत और अपभ्रंश में भी रचनाएं हो रही थीं और साथ ही साथ अपभ्रंश केचुल को छोड़ते हुए हिंदी भी अपना रूप ग्रहण कर रही थी, यानी कि अपभ्रंश के केचुल को छोड़ती हुई हिंदी भी अपना रूप ग्रहण कर रही थी। इस काल में आवागमन के साधन आज जैसे विकसित नहीं थे। इसका परिणाम यह दिखाई पड़ता है कि इस विशाल क्षेत्र के विभिन्न स्थानों पर रची हुई कृतियों में भाषागत विभिन्नता और क्षेत्रीयता का रंग अधिक है। इसीलिए आदिकाल का हिंदी साहित्य अनेक बोलियों का साहित्य प्रतीत होता है। वस्तुतः यह काल अनेक दृष्टियों से संधि काल है। धार्मिक दृष्टि से इस काल में ज्ञात अज्ञात साधनाएं प्रचलित थीं। सिद्ध, जैन, नाथ आदि मतों का इस काल में व्यापक प्रचार किया गया था। इनका साहित्य भी प्रचुर मात्रा में उपलब्ध होता है। धार्मिक साधना के रूप में वैष्णव मत का प्रचार सामान्य जनता में कम नहीं रहा होगा, किंतु इस काल में वैष्णव मतावलंबी साहित्य अपेक्षाकृत कम मिलता है।
इस्लाम का प्रवेश हो चुका था, किंतु उसका प्रभाव साहित्य पर आदिकाल के अंतिम चरण के प्रसिद्ध कवि अमीर खुसरो में ही दिखलाई पड़ता है। संदेश रासक का रचयिता अद्दमान यानी कि अब्दुल रहमान अपने नाम में नाम से इस्लामी धर्मावलंबी ज्ञात होता है, किंतु उसकी रचना पर इस्लाम का प्रभाव नहीं के बराबर है। ठीक है, तो एक तरीके से आदिकाल की सामाजिक स्थिति के बारे में हमने चर्चा किया कि आदिकाल की जो सामाजिक स्थिति थी, वैसे तो आदिकाल विविध और परस्पर विरोधी प्रवृत्तियों का काल है, हो सकता है कि ये विकल्प के तौर पर ऑप्शन में रहे। इसके बाद बताया गया कि हर्षवर्धन के बाद कभी केंद्रीय सत्ता स्थापित नहीं रही, खंड खंड में क्षेत्र बटे हुए थे, वहाँ के अलग अलग राजा थे और उनका मुख्य काम था भूमि पर कब्जा करना और स्त्रियों का हरण करना। भूमि संपत्ति का स्रोत तो थी, साथ में उच्चता और रक्त या वंश की शुद्धता में नारी की महत्वपूर्ण भूमिका थी। अर्थव्यवस्था का उतना प्रभाव नहीं दिखाई पड़ता है, लेकिन धार्मिक मतों का अधिक प्रभाव है। और इस काल में तीन तरीके की संस्कृत, प्राकृत, अप, अपभ्रंश में रचनाएं हो रही थीं। जब आप रचनाओं को पढ़ेंगे तो पता चलेगा, खासतौर से विद्यापति, जिन्होंने कि संस्कृत में भी, अपभ्रंश में भी, मैथिली में भी रचनाएं की। और बताया जा रहा है कि यहाँ पर भाषागत विकास भी हो रहा था। अपभ्रंश के केचुल को छोड़ती हुई, मतलब अपभ्रंश से निकलते हुए हिंदी अपना रूप ग्रहण कर रही थी। और आवागमन के साधन जैसे आज है ट्रेन, हवाई जहाज, बस इत्यादि है, उस जमाने में नहीं थी। तो इसका परिणाम यह हुआ कि विभिन्न स्थानों पर रची हुई कृतियों में भाषागत विभिन्नता और क्षेत्रीयता का रंग अधिक है, क्योंकि कवि जिस क्षेत्र में थे उनको लगता था कि यही सर्वमान्य भाषा है, तो उसमें लिखते थे और उस क्षेत्र के बारे में बताते थे। इसीलिए आदिकाल में अनेक बोलियों का संधि काल दिखाई पड़ता है, जैसा कि संस्कृत, पाली, प्राकृत और अपभ्रंश के बारे में बताया गया। इसके बाद रचनाएँ हो रही थीं, धार्मिक दृष्टि से अनेक ज्ञात अज्ञात साधनाएँ चल रही थी, जिसमें कि सिद्ध, जैन, नाथ आदि प्रमुख रूप से हैं और इनका साहित्य भी प्रचुर मात्रा में दिखाई पड़ता है। और इसे ही आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने सांप्रदायिक साहित्य मान के साहित्य, अपने हिंदी साहित्य के इतिहास में इन, इन पर कम महत्व दिया है। और कहा जा रहा है कि सिद्ध, जैन, नाथ तो थे ही, वैष्णव मत का भी प्रचार प्रचार सामान्य जनता में चल रहा था, लेकिन कम था और साहित्य भी कम लिखा गया था। इसी क्रम में इस्लाम का भी प्रवेश हो चुका था, यानी कि इस्लाम भी आज आप जानते हैं कि 712 ईस्वी में मोहम्मद बिन कासिम ने सबसे पहले एक तरीके से मुस्लिम आक्रमणकारी होने का साक्ष्य मिलता है, तो वो भी आ गया था। और किसी प्रारंभिक कवि पर तो उसको प्रभाव नहीं दिखाई पड़ता है उसका, लेकिन अमीर खुसरो में दिखाई देता है। और संदेश रासक के जो रचयिता अब्दुल रहमान है, ये इस्लाम को मानने वाले हैं, लेकिन इनकी रचना पर इस्लाम का प्रभाव नहीं है। कई बार प्रश्न बन जाता है कि संदेश रासक के रचयिता कौन है, वो इस्लाम धर्मावलंबी थे, उनकी क्या रचना में इस्लाम का प्रभाव दिखाई पड़ता है। इस तरीके से तीन ऑप्शन बना दिया जाएगा और प्रश्न तैयार हो जाता है। तो मिलाकर हमने सामाजिक स्थिति के बारे में चर्चा की और इसके साथ ही आपको राजनीतिक इतिहास यानी जो प्योर हिस्ट्री है, अगर उसको भी आप पढ़ते हैं तो आदिकाल को अच्छे से समझेंगे। इसी तरीके से हिंदी साहित्य इतिहास के जितने भी कालखंड है उनको इतिहास से जोड़कर देखने पर अच्छी तैयारी हो जाएगी। तो उम्मीद है कि आप अब इतिहास और भूगोल दोनों किताबें अपने पास रखेंगे और एक एटलस जो मानचित्र आता है उसको भी अपने पास रखेंगे, जिससे कि आप एरिया को समझ पाएँ। तो उम्मीद है कि आज का ये लेक्चर आप सभी को अच्छा लगा होगा। मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।